Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Phrase Replacement, डबल फिलर्स और वोकेबलरी के कुछ क्वेश्चंस जो कि Latest Pattern पर आधारित है। और ये सभी क्वेश्चन Banking Exams के लिए, लाइक IBPS PO के लिए, क्लर्क के लिए और RRB जैसे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये क्वेश्चन नंबर वन है और ये Phrase Replacement का क्वेश्चन है। ये फिलर्स में भी आ सकते हैं इस तरह के क्वेश्चंस। और एक पर्टिकुलर पार्ट दिया है जो कि, जो कि अंडरलाइंड होगा या बोल्ड होगा, बोल्ड लेटर्स में लिखा होगा, और उसको आपको नीचे लिखे हुए जो ऑप्शंस हैं उसमें से आपको रिप्लेस करके उसको एक बेटर फॉर्म देना है, उसको एक करेक्टेड फॉर्म देना है। और यदि आपको लगता है कि कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत नहीं है सेंटेंस में, तो आपका आंसर होगा फाइव, यानी नो इंप्रूवमेंट। तो ये है question number one. India is set to revamp its manufacturing framework to reboot the sector with an eye to job creation and technology upgradation. इसका मतलब ये है कि इंडिया पूरी तरीके से तैयार है। India is set to revamp, मतलब इंडिया पूरी तरीके से तैयार है अपने मैन्युफैक्चरिंग फ्रेमवर्क को रीवैम्प करने के लिए, मतलब उसको रिनोवेट करने के लिए, उसको फिर से क्रिएट करने के लिए। और रीबूट का मतलब है फिर से स्टार्ट करना, reboot the sector with an eye. और <clears throat> ये जो रीबूट करेंगे या री रीवैम्प करेंगे, इसका जो पर्पस होगा विद एन आई टू का मतलब है कि उसका, उस, उसके एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव को ध्यान में रखते हुए, उसके एक पर्पस को ध्यान में रखते हुए, तो उसका जो पर्पस होगा वो क्या होगा? उसका पर्पस होगा job creation and technology upgradation. तो यहाँ पर चूँकि ऑब्जेक्ट हमने यूज़ किया है job creation and technology upgradation, तो इसलिए यहाँ पर ऑन लगाना सही रहेगा। इसलिए आपका जो आंसर होगा इसमें क्वेश्चन नंबर वन का वो होगा four, with an eye on. With an eye on का मतलब होगा कि इस चीज़ पर हमारी नज़र है, इस चीज़, ये हमारा ऑब्जेक्ट है, जॉब क्रिएशन और टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन। अब हम पढ़ते हैं question number two. The presence of new player in the basketball team is to additionally attract for the audience. तो टू एडिशनली अट्रैक्ट को आपको चेंज करना है और बास्केटबॉल टीम में जो नए प्लेयर्स की जो प्रेजेंस है उससे ऑडियंस को क्या फ़र्क पड़ेगा, जो, जो मैच देखते हैं। तो यहाँ पर आप बोल सकते हैं the presence of new player in the basketball team is, इसके बाद आप बोल सकते हैं यहाँ पर is an added attraction for the audience. ठीक है, is is an added attraction for the audience. तो ये इसमें एकदम सही है। क्वेश्चन नंबर टू का जो आंसर होगा वो आपका होगा थ्री। ठीक है, क्योंकि इसके बाद आप विद नहीं जोड़ सकते, फॉर नहीं जोड़ सकते और ऑफ भी नहीं जोड़ सकते। बास्केटबॉल टीम इज ऑफ इस तरीके से नहीं बोल सकते आप। Basketball team is for, for adding attractive, जैसे ये सही हो सकता था आपका, लेकिन यहाँ पर फिर होना चाहिए फॉर एडिंग अट्रैक्शन।
Adding what for adding attraction, तो इसलिए ये ऑप्शन आपका गलत है। विद एड अट्रैक्शन ये भी गलत है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये ऑप्शन सही है, an added attraction. The presence of new player in the basketball team is, is an added attraction for the audience. मतलब बास्केटबॉल टीम में नए प्लेयर्स की जो प्रेजेंस है वो एक एडेड अट्रैक्शन है ऑडियंस के लिए। तो इसमें आपका आंसर होगा थर्ड। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको करना है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट के ये क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, consumption is clearly recovered and is expected to continue. अब यहाँ पर आप कॉमन सेंस अप्लाई करें कि एक्सपेक्टेड टू कंटिन्यू लिखा हुआ है आगे। एक्सपेक्टेड टू कंटिन्यू का मतलब है कि ये चीज़ आगे जाके कंटिन्यू रहेगी, और कोई भी चीज़ आगे जाके कंटिन्यू तभी रहेगी जब वो प्रेजेंट में कंटिन्यू है, ठीक है। तो इसलिए अगर इस ऑप्शन को आप, इस लॉजिक को आप लगाएँ तो आपका सेकंड इसमें सही रहेगा। कंजप्शन इज क्लियरली रिकवरिंग, ठीक है, इज भी लगा हुआ है, वैसे भी, वैसे भी यहाँ पर इज लगा हुआ है, आ, ये इज लगा हुआ है, तो इज के बाद यहाँ पर आईएनजी फॉर्म ही आएगी। तो ये आईएनजी फॉर्म आप लगा सकते हैं यहाँ पर, ये वाली आईएनजी फॉर्म जो लगा सकते हैं, और उससे सेंटेंस आपका सही हो जाएगा। सेकंड इसमें आपका आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। The dire need of amusement. Dire, dire का मतलब होता है काफ़ी सीरियस, काफ़ी बड़ी नीड, काफ़ी सब्सटेंशियल नीड, ठीक है। तो डायर का ये मतलब है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्ड है ये। The dire need of amusement, to के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म लगाना होगा। To escape boredom made him cultivate various hobbies. मतलब अम्यूजमेंट की जो नीड थी, अम्यूजमेंट यानी मनोरंजन की जो नीड थी, और, अ, मनोरंजन, मनोरंजन की जो नीड थी वो किस लिए थी, ताकि वो, वो अपने बोर्डम को हटा सके, ठीक है। तो इसीलिए इसकी वजह से उसने काफ़ी सारी, अ, हॉबीज़ कल्टीवेट की, ये सेंटेंस का मतलब है। तो टू चूंकि यहाँ पर लगा हुआ है, टू यहाँ पर लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पर आपको बोलना पड़ेगा टू एस्केप बोर्डम, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का जो आपका आंसर होगा वो वन होगा। तो इस पूरे वीडियो को आप एंड तक देखें, इसमें पच्चीस क्वेश्चन है और वोकेबलरी के भी बीस वर्ड मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इसमें, तो करीब पचास क्वेश्चन आपके इसमें कवर हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, the prevalent of underweight children. तो यहाँ पर ऑफ से पहले हमेशा ध्यान रखिए, यहाँ पर इस तरह के जो वर्ड होते हैं जिसमें बीच में ऑफ लगा रहता है, यहाँ पर हमेशा हम नाउन फॉर्म इस्तेमाल करेंगे। तो प्रीवेलेंट का जो नाउन फॉर्म है वो है प्रीवेलेंस, प्रीवेलेंस, ठीक है। तो ये इसमें आपका सही आंसर होगा second, the prevalence of. Prevalence का मतलब क्या है? प्रीवेलेंस का मतलब है जो चीज़ करेंट ट्रेंड में है, जो चीज़ अभी चल रही है, जो चीज़ प्रचलन में है, तो प्रचलन को ही हम प्रीवेलेंस बोलते हैं। और प्रीवेलेंट जो है वो एडजेक्टिव फॉर्म है, प्रीवेलेंस जो है वो नाउन फॉर्म है, ठीक है। तो नाउन फॉर्म यहाँ पर ऑफ से पहले आपको नाउन फॉर्म की ज़रूरत है, तो इसलिए यहाँ पर प्रीवेलेंस ऑफ अंडरवेट चिल्ड्रन यहाँ पर आपका आंसर सही होगा। आगे देखते हैं, we were credibly informed. Credibly inform का मतलब क्या है? क्रेडिबली इन्फॉर्म का मतलब है कि हमें विश्वस्त सूत्रों से जानकारी मिली थी, हमें जो जानकारी मिली थी वो, वो रिलायबल थी, वो ट्रस्टवर्दी थी, वो सही थी। तो क्रेडिबली का मतलब ये है कि we were credibly inform that the con man, con man कौन होता है? कॉन मैन जो किसी व्यक्ति को ट्रिक करता है या उसको चीट करता है या धोखा देता है, उसको हम बोलते हैं कॉन मैन। ठीक है, तो कॉन मैन ने क्या कर दिया है, पुलिस से रिलेशन बता रहे हैं, मतलब इसका मतलब ये है कि कॉन मैन ने पुलिस के सामने समर्पण कर दिया है। गेव हिमसेल्फ, तो गेव, गेव इन का मतलब होता है समर्पण करना, मतलब पास्ट टेंस में। गिव इन का मतलब होता है समर्पण करना, गिव अप का मतलब होता है छोड़ना। तो चूंकि यहाँ पर हैज लगा हुआ है तो इसलिए यहाँ पर आपको थर्ड फॉर्म चाहिए, तो थर्ड फॉर्म आपको देखना पड़ेगा किस में है, और इन होना चाहिए, थर्ड फॉर्म के साथ इन होना चाहिए, क्योंकि गिव इन का मतलब होता है समर्पण करना। ठीक है, तो थर्ड फॉर्म गिव इन है, इसमें हिमसेल्फ भी लगाए और इन भी लगाए, तो आपका ये सेकंड जो ऑप्शन है ये इसमें आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, bamboo is a fast growing versatile woody grass found across the country. देखिए इज एम आर के बाद जब हम थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो वो पैसिव वॉइस होता है, और इस तरह के सेंटेंसेस को हम हमेशा पैसिव वॉइस में ही लिखते हैं कि ऐसी चीज़ यहाँ पर पाई जाती है, ऐसा किया जाता है, ठीक है, ये गेम्स खेले जाते हैं। तो इस तरह के जो सेंटेंसेस होते हैं इनको हम हमेशा पैसिव वॉइस में ही लिखते हैं, जिसमें हम इज एम आर के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो इज एम आर के बाद इसमें इज लगा है और थर्ड फॉर्म लगी है फाइंड की, फाउंड, जो कि सही है। अक्रॉस द कंट्री का मतलब होता है पूरी कंट्री में, ठीक है। तो ग्रामर के हिसाब से और मीनिंग के हिसाब से ये सेंटेंस सही है आपका, और इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा लो इंप्रूवमेंट। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, we tempted Karan with many promises but nothing would. अब देखिए यहां पर चूंकि वुड लगा हुआ है इसलिए आपको वुड के साथ, वुड एक, अ, मॉडल होता है, जैसे कैन होता है, कुड होता है, तो वुड के साथ यहां पर आपको फर्स्ट फॉर्म चाहिए, ठीक है। और फर्स्ट फॉर्म किसमें है, देखिए इसमें नहीं है फर्स्ट फॉर्म, इसमें है लेकिन एस लगा हुआ है। फर्स्ट फॉर्म आपको ऐसी चाहिए जिसमें एस ना हो, क्योंकि वुड, कुड, मे, माइट इसके साथ हम एस नहीं लगाते। तो ये भी रिजेक्ट हो गई आपकी, ये भी रिजेक्ट हो गई, केवल ये फोर्थ वाली बची और यही इसका आंसर होगा, वुड वर्क ऑन हर। इसका मतलब ये है कि हमने टेम्प्ट करने की कोशिश की, करण को बहुत, अ, लालच देने की कोशिश की या उसको अच्छे प्रॉमिसेस करने की कोशिश की, लेकिन किसी भी चीज़ का उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, किसी भी चीज़ ने उस पर कोई काम नहीं किया। तो वुड जो कि, जो कि लगा हुआ है और वुड के साथ आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चाहिए यहाँ पर, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भी बिना एस वाली चाहिए इसमें। तो उस तरीके से आपने तीन ऑप्शन आपने एलिमिनेट कर दिए और फोर ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा इसमें।
क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। Tissue culture is being one of the main technological tools that has contributed to the second green revolution and gene revolution. मतलब टिश्यू कल्चर एक टेक्नोलॉजिकल टूल्स रहा है पास्ट में, तभी उसने कंट्रीब्यूट किया है। जब कोई चीज़ पास्ट में होगी, पास्ट में एग्जिस्ट करेगी, तभी वो कंट्रीब्यूट करेगी, तभी हम बोल सकते हैं कि इस चीज़ ने कंट्रीब्यूट किया है। ठीक है, तो कोई चीज़ पास्ट में कुछ समय तक लगातार चली है, ठीक है, तो उसको दिखाने के लिए, अब चूंकि यहाँ पर ये सिंगुलर है, टिश्यू कल्चर सिंगुलर है, तो इसलिए इसको दिखाने के लिए अगर हम बोलते हैं कि पास्ट में कोई चीज़ लगातार चली है तो उसके लिए हम बोलते हैं हैज़ बीन और हैव बीन। जैसे यदि मैं बोलूँ कि he has been my good friend since my since my school days, मतलब वो स्कूल डेज से मेरा एक अच्छा फ्रेंड रहा है। ठीक है, अब चूंकि वो रहा है पास्ट में, इसलिए उसके बारे में मैं कुछ बोल सकता हूँ कि उसने मेरी हेल्प की है या, या उसने मुझे कंट्रीब्यूट किया है। तो चूंकि जब पास्ट में कोई चीज़ चलेगी लगातार, तभी आप बोल पाएंगे कि इस चीज़ ने आपको कंट्रीब्यूट किया है। ठीक है, इसको इस तरीके से समझिए आप। और चूंकि टिश्यू कल्चर यहाँ पर सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पर आप हैज़ बीन आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। हैव बीन प्लूरल के साथ लगेगा, हैव बीन हो सकता था यहाँ पर, लेकिन ये टिश्यू कल्चर चूंकि सिंगुलर है तो इसलिए यहाँ पर हैज़ बीन यहाँ पर लगेगा। हैज़ बीन का मतलब है कि पास्ट में ये चीज़ कुछ समय तक लगातार चली है। तो इस तरीके से इसका जो आंसर होगा वो होगा फर्स्ट, क्वेश्चन नंबर नाइन का। चलिए अब हम आगे देखते हैं। The soil of India saw growths of one of the oldest cultures in the world, that is the Harappan civilization. Definitely Harappan civilization काफ़ी ओल्डेस्ट है, काफ़ी ओल्ड कल्चर है। और सॉइल ऑफ इंडिया का मतलब है कि भारत ने, भारत की मिट्टी ने आ, उसके ग्रोथ को देखा। सॉइल ऑफ इंडिया का मतलब सिंपल सा ये है कि भारत ने उसको देखा या भारत की मिट्टी ने उसको देखा। तो यहाँ पर आप ग्रोथ तो नहीं बोल सकते, बिल्कुल गलत होगा। और यहाँ पर जो ग्रोथ है वो हड़प्पन सिविलाइजेशन की ग्रोथ की आप बात कर रहे हैं, मतलब जो ग्रोथ है वो पर्टिकुलर ग्रोथ है। तो इसलिए ग्रोथ से पहले डेफिनेटली दा आपको लगाना पड़ेगा। और चूंकि ये पास्ट टेंस की बात हो रही है तो इसलिए यहाँ पर आपको सी का सेकंड फॉर्म सॉ यहाँ पर बोलना पड़ेगा। तो the soil of India saw the growth, growth के पहले आपको दा भी लगाना पड़ेगा क्योंकि ये एक पर्टिकुलर ग्रोथ की आप बात कर रहे हैं जो कि हड़प्पन सिविलाइजेशन से रिलेटेड है। तो इसलिए यहां पर आपका जो आंसर होगा वो होगा सेकंड, सॉ द ग्रोथ, और ग्रोथ में एस नहीं लगेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। A renowned organisation has recent appointed a highly acclaimed scientist to head new research and development assistant.
मतलब एक अच्छे ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन ने, एक बड़े ऑर्गेनाइजेशन ने अभी हाल ही में एक एक्लेम्ड साइंटिस्ट को अपॉइंट किया है। ठीक है, तो अपॉइंट यहाँ पर एक वर्ब है। ठीक है, ये अपॉइंट आप देखिए यहाँ पर एक वर्ब है, तो अपॉइंट चूंकि एक वर्ब है तो वर्ब को क्वालिफाई कौन सा वर्ड करता है? वर्ब को क्वालिफाई करने का काम होता है एडवर्ब का, और एडवर्ब में 99% केसेस में एल वाई लगा रहता है। ठीक है, ये एडवर्ब की पहचान है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा रिसेंटली अपॉइंटेड, ये इसमें आपका आंसर होगा रिसेंटली अपॉइंटेड। ये थोड़ा सा सिंपल है। क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं। The serene lush green slope of the hill station make it up ideal venue for the meditation camp. इसका मतलब ये है कि एक सिटी है और एक सिटी में एक, एक हरियाली भरी पहाड़ी है वहाँ पर, और उसका जो स्लोप है वहाँ पर एक मेडिटेशन कैंप है, और वो मेडिटेशन कैंप जो है वो उसकी जो सिचुएशन है, मतलब वो लश ग्रीन स्लोप जो है वो इसको एक आइडियल बना देता है मेडिटेशन कैंप के लिए। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि यूनिवर्सल ट्रुथ की, कि एक पर्टिकुलर फीचर किसी चीज़ को आ, किसी चीज़ को कंट्रीब्यूट करता है, किसी चीज़ को एक पर्टिकुलर करेक्टरिस्टिक में बना देता है। तो यहाँ पर हम चूंकि यूनिवर्सल ट्रुथ की बात कर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पर आपको प्रेजेंट सिंपल टेंस का यूज करना होगा, क्योंकि ऐसा हमेशा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा, चूंकि आप हिल स्टेशन की बात कर रहे हैं और हिल स्टेशन जो है वो सिंगुलर है, तो मेक तो आप लगा नहीं पाएंगे, मेक्स आपको बोलना पड़ेगा। तो ये वाला जो ऑप्शन है ये सही रहेगा, यहाँ पर सही आंसर होगा makes it an ideal venue for the meditation camp. ठीक है, मतलब जो जो हिल स्टेशन का जो स्लोप है, जहाँ पर हरियाली है, वो जो सिचुएशन है उसकी, वो मेडिटेशन कैंप के लिए एक आइडियल सिचुएशन है, ये सेंटेंस का मतलब है। और यहाँ पर आपका सी यानी क्वेश्चन नंबर 12 का जो आंसर होगा वो होगा third, makes it an ideal venue. Venue मतलब जगह को बोलते हैं, मेडिटेशन कैंप मतलब यहाँ पर लोग योगा वगैरह करते हैं। स्लोप का मतलब पहाड़ी की जो, पहाड़ी का जो ढलान होती है उसको हम बोलते हैं स्लोप। ग्रीन का मतलब पूरे तरीके से हरा, लश, लश का मतलब होता है एक, एक तरीके से पूरा आ, पूरी तरीके से हरियाली है जहाँ पर, लश। ठीक है, सीरीन का मतलब एकदम शांत। तो ये सारे वर्ड्स के मैंने आपको मीनिंग बताए हैं यहाँ पर। वेन्यू का मतलब होता है जगह, मेडिटेशन मतलब योगा। तो सभी पैरामीटर्स को ध्यान में यदि आप रखें तो यहाँ पर आपका आंसर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर होगा थर्ड। क्वेश्चन नंबर 13 देखते हैं। Taking good care of yourself is paramount, मतलब अपने आप की अच्छे तरीके से अपने आप की केयर करना, ठीक है, ध्यान रखना अपना, बीमार नहीं पड़ना, एक्सरसाइज करना, ये सारी चीज़ें आपके गोल को अचीव करने के लिए ज़रूरी हैं। Taking good care of yourself is paramount. Paramount के बाद आप क्या वर्ड लगाएंगे? पैरामाउंट के बाद आप टू वर्ड लगाएंगे। और यहाँ पर सक्सेशन नहीं होता। सक्सेशन का मतलब होता है कि एक के बाद एक कोई चीज़ घटित होना, उसको हम बोलते हैं सक्सेशन। तो लेकिन आप यहाँ पर सक्सेशन की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर आप सक्सेस की बात कर रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपका सक्सेस आएगा और सक्सेस से पहले दा इसलिए आएगा क्योंकि आप पर्टिकुलर गोल्स की बात कर रहे हैं। तो सक्सेस से पहले यहाँ पर दा आएगा और पैरामाउंट के बाद टू आएगा। तो यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा second. Taking good care of yourself is paramount to the success of your goal. To succeed हो सकता था, लेकिन टू सक्सीड के बाद फिर ऑफ नहीं आएगा। To succeed of your goal आप नहीं बोल सकते, क्योंकि सक्सीड जो है वो सक्सेस का वर्ब फॉर्म है। सक्सीड जो है वो वर्ब है, सक्सेस जो है वो नाउन है। तो हमेशा आप ध्यान रखिए कि पैरामाउंट के बाद टू आप लगाएंगे और टू द सक्सेस इसमें आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। The tambourine in the mid eighteen century in Europe as an orchestral instrument. ठीक है, मतलब टेम्बुरिन जो है उसने पॉपुलैरिटी प्राप्त की 18वीं शताब्दी में यूरोप में एज ए ऑर्केस्ट्रल इंस्ट्रूमेंट। एक इंस्ट्रूमेंट है जिसको बजाया जाता है, उसका नाम है टेम्बुरिन। तो यहाँ पर आप सिंपल सा आप लॉजिक ये लगा सकते हैं कि चूंकि आप पास्ट टेंस की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो इसलिए यहाँ पर पास्ट टेंस आपको लगाना होगा, पास्ट सिंपल टेंस। और पास्ट सिंपल टेंस में हम क्या यूज़ करते हैं? पास्ट सिंपल टेंस में हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म हम यूज़ करते हैं, we to जिसको हम बोलते हैं, वर्ब की सेकेंड फॉर्म। और वर्ब की सेकेंड फॉर्म क्या होगी इसकी? गेन्ड। ठीक है, तो गेन्ड पॉपुलैरिटी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ देखते हैं। Varun advise Arun that that wrong pleasure is not self sacrifice but self culture. मतलब वरुण ने अरुण को ये एडवाइस किया कि जो गलत आदतें हैं, जो गलत आ, गलत आनंद की जो आदतें हैं या गलत आ, गलत तरीके से ज़िंदगी के मज़े लेना या गलत तरीके से जो शराब पीना या इस तरह के जो काम हैं, वो सेल्फ सेक्रीफाइस नहीं है बल्कि सेल्फ कल्चर है। अब यहाँ पर आपको क्या चाहिए? यहाँ पर आपको देखिए इज लगा हुआ है, ठीक है, तो इसके पहले ये जो जगह है यहाँ पर, ये होती है सब्जेक्ट का स्थान होता है ये, ठीक है। तो या तो यहाँ यहाँ पर नाउन फॉर्म में रखिए, या आप नाउन फॉर्म में आप कुछ नहीं रखते तो वर्बल नाउन फॉर्म में कुछ आप रख सकते हैं। और वर्बल नाउन को हम बोलते हैं जेरंड फॉर्म इंग्लिश में, और वो होती है आईएनजी फॉर्म।
ठीक है, जैसे यदि मैं बोलूँ कि swimming is a good exercise, ठीक है, मैं ऐसे नहीं बोलूँगा कि swim is a good exercise या play is a good exercise, हमेशा मैं बोलूँगा playing is a good exercise. तो उसी तरीके से यहाँ पर इसके पहले आपका जो, जो, जो फ्रेजल वर्ब आएगी वो I N G form में आएगी। और यहाँ पर चूंकि हम छोड़ने की बात कर रहे हैं तो छोड़ने को हम बोलते हैं गिव अप, तो इसलिए यहाँ पर गिविंग अप आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 15 का आपका आंसर होगा सेकंड, यानी गिविंग अप। ठीक है, यहाँ से डबल फिलर्स के क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं और the design language with time and the pace of change difference. अब देखिए डिफरेंस के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? डिफरेंस के साथ हमेशा मेक वर्ड जुड़ता है, जैसे make the difference, made the difference, it is making the difference. और यहाँ पर आप, यहाँ पर आप विथ के साथ आपको एक वर्ड जोड़ना पड़ेगा जो विथ के साथ जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर विथ के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है? रिजल्ट के साथ तो इन आता है या फ्रॉम आता है, ड्राइव के बाद फ्रॉम आता है, डिसमेंटल के बाद कुछ नहीं आता, इवॉल्व के बाद विद आता है। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा 4, इवॉल्व विद। और चूंकि पेस ऑफ चेंज जो है वो आपका सिंगुलर है तो इसलिए मेक आ-, मेक आएगा और मेक के साथ भी एस आएगा, क्योंकि पेस ऑफ चेंज जो है वो सिंगुलर है, तो इसलिए यहाँ पर जो आपका आंसर होगा वो होगा 4। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। Black money generated through tax evasion is an economic as well as social. देखिए जो ब्लैक मनी जनरेट किया जाता है टैक्स बचा के, टैक्स इवेजन को हम बोलते हैं। टैक्स इवेजन का मतलब है टैक्स चोरी, कुछ लोग टैक्स नहीं देते हैं, टैक्स को बचा लेते हैं, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं ब्लैक मनी। तो टैक्स चोरी के थ्रू जो ब्लैक मनी जनरेट किया जाता है वो इकोनॉमिक क्या है और सोशल क्या है। तो सोशल के साथ तो कौन-कौन से वर्ड जो जुड़ सकते हैं? सोशल के साथ हैजार्ड जुड़ सकता है, सोशल थ्रेट भी जुड़ सकता है, सोशल मैनेस भी जुड़ सकता है। ये वर्ड, दोनों वर्ड जो हैं ये उतने प्रॉपर नहीं है। सोशल डेंजर नहीं होता, सोशल ट्रबल भी नहीं होता। सोशल मैनेस का मतलब है एक सामाजिक परेशानी है, सामाजिक दिक्कत है, और इकोनॉमिक चैलेंज भी है वो, क्योंकि लोग बाग, अ, पैसे को छुपा के रख देते हैं, ब्लैक मनी को, और गवर्नमेंट को उसको निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है, जैसे अभी हाल ही में डीमोनेटाइजेशन हुआ था, वो उसी के लिए हुआ था। तो यहाँ पर डिस्प्यूट वर्ड नहीं आएगा, इकोनॉमिक डिस्प्यूट कहना गलत होगा। डिमर का मतलब है कि ऑब्जेक्शंस, ऑब्जेक्शंस उठाना, ऑब्जेक्शंस रेज करना, तो उसका भी यहाँ पर सेंस नहीं बनेगा। इकोनॉमिक क्वेश्चन का कोई सेंस नहीं बनेगा। इकोनॉमिक डिफाइंस का मतलब होता है डिसओबीडियंस, यानी बात मानने से इनकार कर देना, उसको हम बोलते हैं डिफायंस। तो यहाँ पर केवल, अ, यही ऑप्शन बचता है आपका, चैलेंज और मैनेस, और दोनों ही ऑप्शन आपके सही हैं। तो इसलिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 17 का जो आंसर होगा वो होगा थर्ड। क्वेश्चन 18 देखते हैं। Demonetisation of high denomination currency notes led to a regime, uh, by punitively raising the cost of tax evasion and, uh, देखिए यहाँ पर रिजीम के साथ क्या वर्ड आ सकता है, रिजीम के साथ, आ, इस, इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब ये है कि जो बड़े-बड़े जो नोट्स थे, हाई डिनोमिनेशन के जो नोट्स थे, जैसे 1000 का नोट था, नोट था या 500 का नोट था, उसको बंद कर दिया, उसको डीमोनेटाइज कर दिया, तो उससे क्या फ़र्क पड़ा? उससे रिजीम, रिजीम चेंज हुआ। रिजीम चेंज हुआ का क्या मतलब है? रिजीम का मतलब है, एक तो रिजीम का मतलब होता है अथॉरिटी को हम रिजीम बोलते हैं, गवर्नमेंट को हम, गवर्नमेंट को भी हम रिजीम बोलते हैं। लेकिन रिजीम का एक मतलब यह है कि किसी चीज़ को आ, करने का जो ऑर्डर है, किसी चीज़ को करने का जो तरीका है, उसको भी आप रिजीम बोलते हैं। तो जब डीमोनेटाइजेशन हुआ तो एक जो रिजीम था, जो काम करने का जो तरीका था, पैसे निकालने का, पैसा जमा करने का जो तरीका था, लोग ऑफलाइन ज़्यादा करते थे, अब ऑनलाइन ज़्यादा करने लगे, तो वो तरीका थोड़ा सा चेंज हुआ, ठीक है। तो रिजीम के साथ यहाँ पर आप रिजीम के साथ शिफ्ट भी लगा सकते हैं, टर्न भी लगा सकते हैं, ट्रांजिट, मूव और डिविएशन, ये वर्ड नहीं आएंगे यहाँ पर। आ, सबसे सही वर्ड होगा यहाँ पर शिफ्ट, रिजीम शिफ्ट, ठीक है। और यहाँ पर आप, आपका स्ट्राइकिंग वर्ड भी यहाँ पर सही है, regime, regime shift by punitively raising the cost of tax evasion and striking at the roots of corruption. तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि गवर्नमेंट ने जब डीमोनेटाइजेशन किया, प्यूनिटिवली का मतलब है सीवियरली, बहुत कड़े कदम, बहुत कड़े तरीके से गवर्नमेंट ने टैक्स इवेजन की जो कॉस्ट है वो उसको बढ़ा दिया। मतलब आप यदि टैक्स इवेड करते हैं, टैक्स चोरी करते हैं, ठीक है, तो बाद में जाके आपको इतना पैसा देना पड़ेगा कि वो जितना आप नॉर्मली टैक्स दे रहे थे उससे भी दस गुना आपको ज़्यादा देना पड़ेगा। मतलब टैक्स की जो कॉस्ट है वो गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा बढ़ा दी। टैक्स इवेड करना एक, एक आम नागरिक को बहुत महंगा पड़ेगा, ये इसका मतलब है, ठीक है। और striking at the roots of corruption, corruption की जो जड़ है उस पर गवर्नमेंट ने वॉर किया, उस पर गवर्नमेंट ने अटैक किया, ये इसका मतलब है। स्ट्राइक का मतलब अटैक करना या उसको हिट करना। तो इस हिसाब से यदि देखा जाए तो आपका क्वेश्चन नंबर 18 का सही आंसर होगा फर्स्ट, शिफ्ट और स्ट्राइकिंग, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं और reduction in poverty is the fastest when rural economics are providing opportunity for diversification of livelihood. अब देखिए यहाँ पर आप कॉमन सेंस क्या लगा सकते हैं कि दो सेक्टर की बात हो रही है कि farm, farm and non farm sectors, ठीक है। तो लाइवलीहुड के साथ कौन सा वर्ड आ सकता है जो कि farm and non farm sector दोनों में ही अप्लाई हो जाए। इन फार्म सेक्टर हम बोल सकते हैं, इन नॉन फार्म सेक्टर भी बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पर इन वर्ड यहाँ पर एकदम अप्रोप्रिएट है। अब चूंकि इन अप्रोप्रिएट है और बाकी सारे इन अप्रोप्रिएट हैं, देखिए आप ऐसे नहीं बोल सकते कि livelihood with, livelihood for, livelihood against, ठीक है। जो लाइवलीहुड जो मिलेगी उसको, जो, जो अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी वो कहाँ पर क्रिएट होंगी? वो फार्म या नॉन फार्म सेक्टर में क्रिएट होंगी, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर इन वर्ड सही होगा। अब, अब जब इन एकदम सही है तो रिसर्जेंट अपने आप सही हो जाएगा इसमें। तो reduction in poverty is the fastest when rural economics are resurgent, मतलब उसको आगे बढ़ाया जाता है। जब रूरल इकोनॉमिक को जब आगे बढ़ाया जाता है, जब जॉब्स क्रिएट होते हैं तो उससे पॉवर्टी हटती है। तो यहाँ पर आपका थर्ड आपका सही आंसर इसमें होगा। हैम्पर का मतलब होता है रोकना, रिवाइव का मतलब होता है पुनर्जीवित करना, स्टेगनेंट का मतलब होता है रुका हुआ, एक जगह रुका हुआ। तो इसलिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो आपका आंसर होगा वो थर्ड एकदम सही होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटियथ देखते हैं हम, resources of, uh, MNREGA have been. देखिए रिसोर्सेज को हम हमेशा क्या करते हैं, रिसोर्सेज को हम हमेशा यूटिलाइज करते हैं, उसको हम हमेशा सदुपयोग करते हैं हम उसका। तो रिसोर्सेज वर्ड जहां पर भी आएगा आप वहां पर यूटिलाइज वर्ड लगा सकते हैं, और यूटिलाइज वर्ड एकदम से सही है क्योंकि रिसोर्सेज को आप अप्लाई नहीं करते, रिसोर्सेज को ठीक है एक्सप्लॉइट आप कर सकते हैं, रिसोर्सेज के साथ एक्सप्लॉइट वर्ड आ सकता है, लेकिन यूटिलाइज वर्ड एकदम सही है, ज़्यादा करेक्ट है यहाँ पर यूटिलाइज वर्ड। और चूंकि टू लगा हुआ है वहाँ पर बेनिफिशियरी एंड टू, तो इसलिए इंप्रूव भी सही है यहाँ पर, तो इसलिए यहाँ पर आपका जो आंसर होगा वो होगा फोर। तो देखते हैं इंप्रूव्ड गवर्नेंस इन, अब देखिए इनके बाद आपको आईएनजी फॉर्म चाहिए, लेकिन सभी में आईएनजी फॉर्म है। और यहाँ पर क्या सेंटेंस का मतलब है इसका, improved governance in the multiple dimension of poverty is extremely important and for doing so the progress of deprived household will be. देखिए प्रोग्रेस को, जैसे किसी भी चीज़ की जो प्रोग्रेस होती है उसको हमेशा हम ट्रैक करते हैं, उसको हम हमेशा मेज़र करते हैं। ट्रैक करने का मतलब मेज़र करना कि कितनी प्रोग्रेस हो रही है, किस किस सेक्टर में कितनी प्रोग्रेस हो रही है। तो प्रोग्रेस के साथ हमेशा हम ट्रैक वर्ड लगाते हैं, ठीक है। और चूंकि ये विल बी लगा हुआ है, विल बी के साथ यहाँ पर थर्ड फॉर्म आपको चाहिए। विल बी क्या होता है, विल बी पैसिव वॉइस होता है, ठीक है, और पैसिव वॉइस के साथ हम थर्ड फॉर्म लगाते हैं। तो ट्रैक्ड वर्ड उस हिसाब से भी सही है, ग्रामर के हिसाब से और मीनिंग के हिसाब से भी सही है। और यहाँ पर एड्रेसिंग वर्ड सही है, improved governance in addressing the multiple dimension of poverty, मतलब जो पॉवर्टी के जो अलग-अलग डायमेंशंस हैं, जो अलग-अलग प्रोस्पेक्ट्स हैं, जो अलग-अलग उसके पर्सपेक्टिव्स, ठीक है, उसको एड्रेस करना यानी उसके साथ डील करना, ये इस सेंटेंस का मतलब है। यदि आप पॉवर्टी के अलग-अलग डायमेंशंस के साथ डील करना चाहते हैं या उसके, उसको उसको आप उससे सामना करना चाहते हैं, उसको एड्रेस करना चाहते हैं, उसका सॉल्यूशन निकालना चाहते हैं, तो आपको जो डिप्राइव्ड हाउस होल्ड हैं, जो वंचित जो घर हैं, जिनके पास खाने के लिए नहीं है, जिनके पास जॉब्स नहीं है, उनकी प्रोग्रेस को आपको ट्रैक करना होगा, <coughs> ठीक है। तो उस हिसाब से मीनिंग वाइज ये सेंटेंस बिल्कुल सही है और सेकंड इसमें आपका आंसर होगा।
ट्वेंटी सेकेंड देखते हैं, the British believed in their racial superiority and they thought that a social was to be. अब देखिए यहाँ पर सोशल लगा हुआ है, सोशल एक एडजेक्टिव है, जैसे सोशल वैल्यू या सोशल रेपुटेशन या सोशल प्रेस्टेज। तो यहाँ पर सोशल चूंकि एडजेक्टिव है, यहाँ पर आपको नाउन चाहिए और यहाँ पर आपको was to be maintained to, देखिए अथॉरिटी को हम क्या करते हैं, अपनी अथॉरिटी को हम बचा के रखते हैं, अथॉरिटी को हम मेंटेन नहीं करते, अथॉरिटी को हम बचा के रखते हैं। तो प्रिजर्व वर्ड यहाँ पर सही होगा और डिस्टेंस यहाँ पर नाउन है, ठीक है, तो सोशल डिस्टेंस भी यहाँ पर सही हो जाएगा, डिस्टेंस नाउन है, सोशल, सोशल एडजेक्टिव है, तो उस हिसाब से भी सही हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका सेकंड आपका आंसर होगा। और इस सेंटेंस का मतलब ये है कि जो ब्रिटिश जो लोग थे वो अपने आप को, अपनी रेस को, अपनी, अपनी नस्ल को वो सुपीरियर समझते थे और उनको लगता था कि हिंदुस्तानी लोगों से एक डिस्टेंस रखना ज़रूरी है ताकि वो अपनी अथॉरिटी को प्रिजर्व करके रख सकें। ये सेंटेंस का मतलब है। आगे देखते हैं twenty third, the second world war out in September. अब आउट के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है ये आपको देखना होगा। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है वो अचानक शुरू हुआ था, तो अचानक शुरू होने के लिए जो वर्ड आएगा वो यहाँ पर आपको चाहिए, और ऐसा भी वर्ड चाहिए जो आउट के साथ जुड़ जाए। तो आउट के साथ यहाँ पर वर्ड जो जुड़ेगा वो जुड़ेगा ब्रेक आउट, क्योंकि ब्रेक आउट का मतलब होता है किसी चीज़ का अचानक से शुरू हो जाना, अचानक से फैल जाना, उसको हम बोलते हैं ब्रोक आउट। तो चूंकि ये सेंटेंस पास्ट में है, 1939 की यहाँ पर बात हो रही है, तो इसलिए ब्रेक आउट मैं नहीं बोलूँगा, मैं बोलूँगा ब्रोक आउट, क्योंकि ये पास्ट में सेंटेंस चल रहा है। और ये जब हुआ था, ये तब हुआ था जब जर्मनी ने पोलैंड पर अटैक किया था। तो इन्वेड का मतलब होता है अटैक करना, तो इन्वेडेड वर्ड भी पास्ट में है जो कि सही है, ब्रोक वर्ड भी सही है। ब्रोक आउट का मतलब होता है किसी चीज़ का अचानक से फैल जाना या शुरू हो जाना। केम आउट नहीं होगा यहाँ पर, केम आउट का अलग मीनिंग होता है, केम आउट का मतलब तो बाहर आ जाना, जो कि पूरी तरीके से गलत होगा। तो यहाँ पर आपका फिफ्थ इसका सही आंसर होगा। प्लंडर्ड का मतलब होता है लूटना, ये किंगडम के साथ यूज होता है, ठीक है। रेड का मतलब ये पुलिस के सेंस में यूज होता है। क्रैश का मतलब ये अलग सेंस में यूज होता है, मार्केट क्रैश हो गई या बिल्डिंग क्रैश हो गई, तो उस सेंस में ये यूज होता है। तो यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा फाइव। ट्वेंटी फोर देखते हैं, the eroded soil the river channels to flood के साथ, फ्लड और टू के साथ कौन सा वर्ड जुड़ सकता है? देखिए टू हैव फ्लड आप नहीं बोल सकते, ठीक है, टू मेक फ्लड भी नहीं बोल सकते, लेकिन डेफिनेटली आप बोल सकते हैं आ, टू यहाँ पर ये ऑप्शन गलत लिखा हुआ है थोड़ा सा, ये यहाँ पर एक्चुअली होगा कॉज है, एक्चुअली ये कॉज, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको आप सही कर लीजिए। तो टू कॉज, ठीक है, to cause flood and damage other agricultural land. तो इसलिए यहाँ पर आपका, क्योंकि मेक मेक दो बार नहीं आएगा इसमें, तो यहाँ पर आपका <coughs> थर्ड आपका यहाँ पर आंसर सही होगा। जो इरोडेड सॉइल होती है वो रिवर चैनल को चोक कर देती है। रिवर चैनल मतलब यहाँ पर पानी पूरा बहता है, ठीक है, तो पानी नीचे की तरफ चला जाता है। जब, जब, जब सोइल, जब जो सॉइल होती है वो इरोड होती है, इरोड होकर नीचे चली जाती है, तो पानी उससे, पानी का जो बहाव है, पानी का जो फ्लो है वो ऊपर की तरफ आ जाता है, जिससे, जिससे फ्लड्स आती हैं। तो टू कॉज फ्लड यहाँ पर एक्चुअली ऑप्शन है और यही इसका सही आंसर होगा। आगे देखते हैं industrial waste, large quantity of waste that are product of processing. तो इंडस्ट्रियल वेस्ट में क्या-क्या चीज़ें शामिल रहती हैं, यहाँ हम बात कर रहे हैं लार्ज क्वांटिटी की, कि इंडस्ट्रियल वेस्ट में लार्ज क्वांटिटी शामिल रहती है और किस चीज़ की शामिल रहती है, वेस्ट की। तो इसलिए यहाँ पर इंक्लूड्स आप बोल सकते हैं कि industrial waste includes large quantity of abandoned waste. Abandoned waste मतलब जिसको छोड़ दिया गया है, that are product of processing. मतलब इंडस्ट्रियल वेस्ट में केवल कूड़ा करकट और इस तरह की चीज़ें जो रहती हैं, आ, जो, जो फालतू का जो सामान रहता है, पॉलीथीन बैग्स हैं, छोटे-छोटे डिब्बे हैं, इनके अलावा जो प्रोसेसिंग का जो वेस्ट निकलता है वो भी शामिल उसमें रहता है। ये इसका मतलब अबेंडेंड मतलब जिसको हम छोड़ देते हैं उसको हम बोलते हैं अबेंडेंड। तो इसलिए यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर 25 का सेकंड आपका आंसर होगा। ठीक है, तो ये 25 क्वेश्चन आपके फिलर्स के और, अ, फ्रेज रिप्लेसमेंट के, अ, मैंने करवाए हैं इस वीडियो में। और यहाँ पर हम कुछ वोकेबलरी देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो चार वर्ड दिए हैं रेड कलर में, इसमें से कोई से भी दो वर्ड या तो एंटोनिम है या सिनोनिम है, और उसका जो भी पेयर है वही आपका आंसर है। जैसे प्यूनिटिव का मतलब होता है बहुत ज़्यादा सीवियर या कड़ा, और माइल्ड का मतलब होता है हल्का या थोड़ा सा सॉफ्ट। तो ए और डी यहाँ पर एक पेयर बना रहे हैं एंटोनिम्स का, तो बी इसमें आपका आंसर होगा। डेकोरम हम बोलते हैं मैनर्स को या एटिकोट, एटको। प्लिंथ का मतलब होता है किसी भी बेस। नॉन कन्फर्मिस्ट मतलब जो, जो ट्रेडिशनल नहीं होता, जो एक ही ढर्रे पर नहीं चलता, उसको हम बोलते हैं नॉन कन्फर्मिस्ट। और कन्वेंशनल जो होता है वो ट्रेडिशनल, अ, पाथ पर चलता है। तो ए और बी यहाँ पर एक एंटोनिम का पेयर बना रहे हैं, ठीक है, तो डी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। एब्रोगेट का मतलब होता है किसी चीज़ को छोड़ देना या त्याग देना या ख़त्म कर देना। इनएविटेबल का मतलब होता है अति आवश्यक।
यहाँ पर हम देखते हैं इम्बिटर्ड और इम्बिटर और वर्सन एक ही वर्ड है। इम्बिटर का मतलब होता है कड़वाहट, वर्सन का मतलब भी होता है कड़वाहट या संबंधों में कड़वाहट। तो बी और सी यहाँ पर सिनोनिम का एक पेयर बना रहे हैं, तो इसलिए ए यहाँ पर सही आंसर होगा। स्परिंग का मतलब होता है किसी चीज़ को इनकरेज करना, क्राफ्टी का मतलब होता है चालाक, ठीक है। कंफर्टेड का मतलब होता है शांत करना किसी चीज़ को, तो इसलिए एसुएज का मतलब भी शांत करना होता है। तो ए और डी यहाँ पर आपका एक पेयर बना रहे हैं, तो बी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। एक्सट्रेनियस का मतलब होता है जो रेलिवेंट नहीं है, जो इररिलेवेंट है। वर्टेक्स का मतलब होता है पीक। तो यहाँ पर ये ट्वेंटी वर्ड मैंने आपको बताए हैं और ये काफ़ी हाई फ्रिक्वेंसी वर्ड है, ये काफ़ी यूज़फुल वर्ड है और सभी जगह इनका यूज़ हो सक हो सकता है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में, पैसेज में, क्लोज टेस्ट में, फिलर्स में, कहीं पर भी ये वर्ड आ सकते हैं, एंटोनिम्स में, सिनोनिम्स में, काफ़ी यूज़फुल वर्ड हैं। तो इन वर्ड्स को आप याद करें, ये काफ़ी यूज़फुल आपके लिए रहेंगे। यहाँ पर इस वीडियो क्लास के बारे में फीडबैक दें आप इस नंबर पर, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर भी है, मुझे आप कॉल भी कर सकते हैं और ईमेल आईडी भी मेरा दिया हुआ है यहाँ पर, इसके थ्रू भी आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ से आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट सीरीज़ यदि चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं और उसका आप यूज़ कर सकते हैं। So thank you very much for watching this video. Thank you.